बच्चे बड़े हर कोई इसे ना उंगलियां चाट चाट करके खाएगा। रोटी सब्जी तो आपने बहुत बार खाया है, लेकिन रोटी की सब्जी बनाकर कभी आप खाए हैं इस तरीके से? तो चलिए देखते हैं फ्रेंड इसकी पूरी recipe. Welcome to my channel Anmol Pak Kala. Friends, हमारी रेसिपी आपको पसंद आती है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर करिए। सब्जी बनाने के लिए ना हमने दो रोटियां ली हैं। आप चाहें तो ताज़ी रोटी से भी सब्जी बना सकते हैं और चाहें तो शाम की बची हुई रोटियों का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। टेस्ट में कोई भी अंतर नहीं आता है। तो चलिए अब हम इनके पीस बना लेते हैं। आप चाहें तो हाथ से भी इन्हें तोड़ सकते हैं या फिर कैंची से इस तरीके से काट सकते हैं। तो हम इस तरीके से इसका शेप दे रहे हैं। आप चाहें तो अपने मनचाहे आकार में रोटी को कट कर सकते हैं। इस तरीके से देखने में थोड़ा ज़्यादा अच्छा लगता है। अब हम कढ़ाई में डालेंगे पाँच से छः चम्मच सरसों का तेल। तेल गरम हो गया है। अब इसमें एक मीडियम साइज़ का प्याज, जिसको मैंने इस तरीके से टुकड़ों में काट लिया है, थोड़े बड़े साइज़ के हैं और इसके मैंने परतें अलग कर ली हैं। इस प्याज को हम थोड़ा सा भून लेते हैं। इसका हल्का कलर चेंज हो जाएगा, बस सॉफ्ट होने तक इन्हें फ्राई करना है। उसके बाद तेल से हम इन्हें बाहर निकाल लेते हैं। अब इसी बचे हुए गरम तेल में आधा चम्मच जीरा, आधा चम्मच राई और थोड़े से मेथी दाना लेंगे और तेल में डाल देते हैं। ये चटकने लगे हैं तो इसमें हम दो मीडियम साइज़ के बारीक कटे हुए प्याज डालेंगे। प्याज एकदम बारीक कटा होना चाहिए, बड़े साइज़ में ना कटा हो। प्याज जब भुन जाता है तो इसका कलर चेंज हो जाता है। तो अभी हम इसमें डालेंगे कुछ सूखे मसाले, एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर और एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर। हमने इसमें पानी का इस्तेमाल अभी नहीं किया है तो आंच को बिल्कुल स्लो कर देंगे ताकि ये मसाले जले नहीं। इसमें हम अदरक, लहसुन और हरी मिर्ची का पेस्ट डालना भूल गए थे, इसीलिए बाद में डाल रहे हैं। आप प्याज के साथ में डालिएगा। इनको अच्छे से भून लेते हैं। अब इसमें एक चम्मच गोल्डी सब्जी मसाला डालेंगे। आप जो भी सब्जी मसाला इस्तेमाल करते हैं उसे डालिए। अब इसमें हम चार कप फेंटा हुआ दही डालेंगे। अब हम मध्यम आंच पर इस तरीके से चलाते हुए दही को मिलाएंगे। इसे लगातार चलाते रहेंगे ताकि दही फटे नहीं। दही फट जाता है तो सारी सब्जी का स्वाद बिगड़ जाता है। तो दही अभी पकने लगा है, लेकिन हम इसे थोड़ा और पकाएंगे। तो हम इस पर ढक्कन लगा देते हैं और बीच-बीच में चेक करते रहेंगे। तो दही अच्छे से ये पक गया है, मसाले भी पक गए हैं। इसमें से तेल अलग हो गया है और बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। इसका मतलब ये सारे मसाले पक गए हैं। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा पानी ताकि इसमें एक ग्रेवी आ सके सब्जी में। तो यहाँ पर हमने दो कप उबला हुआ पानी लिया है। इसमें कच्चा पानी का इस्तेमाल बिल्कुल ना करें, नहीं तो सारी सब्जी का स्वाद बिगड़ जाता है।
पानी गर्म था तो डालते ही इसमें उबाल आने लगा है। अब हम इसमें कटी हुई रोटियां डाल देंगे। पानी की मात्रा आप कम या ज़्यादा भी रख सकते हैं। ग्रेवी यदि आप गाढ़ी खाना चाहते हैं तो पानी की मात्रा कम रखिए और यदि थोड़ा सा पतली पसंद करते हैं तो पानी थोड़ा सा बढ़ा करके भी डाल सकते हैं। अब हम इसमें स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे और हमने जो प्याज पहले भून करके रखा था उसे भी डाल देते हैं। ये प्याज ना बिल्कुल ऑप्शनल है, आप पसंद करिए तो डाल सकते हैं, नहीं तो बिना प्याज के भी आप इस तरीके से सब्ज़ी बना सकते हैं। एक चम्मच कस्तूरी मेथी और हरी मिर्ची, तीखा आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा रख सकते हैं। अब थोड़ा सा हम इसे इस तरीके से चला देते हैं। अब हम ढक करके एक मिनट सब्जी को पकाएंगे, क्योंकि रोटियां पकी हुई हैं और ग्रेवी भी पका हुआ है तो ज़्यादा देर सब्जी को नहीं पकाना है। हमारे यहाँ सभी लोग थोड़ा सा गाढ़ी ही सब्जी पसंद करते हैं। अब इसमें हम बारीक कटा हुआ हरा धनिया पत्ती डालेंगे और आंच को बंद कर देते हैं। तो लीजिए ना, पाँच मिनट में ये सब्जी बन कर के तैयार हो जाती है और खाने में इतनी ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है कि आप जब इसे बना करके खाएंगे ना, यकीन तभी कर पाएंगे। तो चलिए अब इसे हम सर्व कर लेते हैं। ठंडी होने के बाद ये थोड़ी सी और गाढ़ी हो जाती है, इसीलिए पहले से बहुत ज़्यादा गाढ़ा ना बनाएं सब्जी को। अब हम इसमें एक तड़का लगाएंगे। एक चम्मच घी गरम करेंगे, उसमें लंबाई में बारीक कटा हुआ अदरक डाल करके भूनेंगे। अदरक में कच्चापन बिल्कुल नहीं होना चाहिए। और एक मिर्ची डालेंगे, आप चाहें तो मिर्ची हटा सकते हैं। और आधा चम्मच इसमें कलर के लिए डालेंगे कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर और आधा चम्मच पानी डाल देंगे ताकि ये मिर्ची जले नहीं। और ये गर्मा गर्म तड़का ना हम सब्जी के ऊपर डाल देंगे। बहुत ही अच्छी खुशबू आने लगती है सब्जी में और इस तरीके से सब्जी का स्वाद भी बढ़ जाता है। तो लीजिए हमारी ये roti ki sabji बन करके तैयार हो गई है। आप इसे रोटी के साथ में खाइए, चावल के साथ में खाइए, दोनों के साथ में लाजवाब लगती है। सो Friends, हमारी आज की ये रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। Bye bye.